Hello friends, this is Deepak Singh और आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे OLIVE RIDLEY का। OLIVE RIDLEY का टॉपिक हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं? पहली बात तो ये, फ्रॉम टाइम टू टाइम हर साल हिंदू न्यूज़पेपर, इंडियन एक्सप्रेस में कुछ ना कुछ OLIVE RIDLEY के कंटेक्स्ट में कुछ ना कुछ न्यूज़ आती ही रहती है। तो अभी रिसेंटली भी हिंदू न्यूज़पेपर में आई थी दिसंबर के महीने में कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है, ZSI करके ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने OLIVE RIDLEY को टैग करना शुरू कर दिया है उनकी माइग्रेशन के चक्कर में। तो फ्रेंड्स, इस कंटेक्स्ट में सोचा कि OLIVE RIDLEY का टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि ये हर साल ही प्रीलिम्स या फिर मेंस के, अ, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है ही। मेंस के लिए तो नहीं है, प्रीलिम्स के लिए ही है, क्योंकि एनवायरनमेंट के स्पीशीज पे कुछ ना कुछ क्वेश्चन आ सकता है। तो घुमा फिरा के कुछ ना कुछ क्वेश्चन या तो डायरेक्टली पूछ सकते हैं, या तो ये है कि दो तीन स्पीशीज के बारे में इंफॉर्मेशन ले लेंगे, उसमें से एक स्टेटमेंट OLIVE RIDLEY के बारे में है। जैसे इस साल क्वेश्चन पूछा गया था पैंगोलिन्स के बारे में इस साल के प्रीलिम्स में 2021 में, तो ऐसे कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो सोचा इसको भी डिस्कस कर लेते हैं, आपके लिए पूरी रिवीजन हो जाएगी। And I will be covering in a three C approach, that is in a comprehensive way. सारी डायमेंशंस जो भी इसकी है कि OLIVE RIDLEY क्या है, उनका साइंटिफिक नेम क्या है, कॉमन नेम क्या है, कहाँ पे इनकी डिस्ट्रीब्यूशन है, कहाँ पे मिलते हैं और कहाँ पे इनकी नेस्टिंग साइट्स हैं, उड़ीसा में कौन-कौन सी जगह पे इनकी जो मेजर नेस्टिंग साइट्स है उसके बारे में बात करूंगा। साथ में इनका कंजर्वेशन स्टेटस क्या है और क्या-क्या इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो मैं बताऊंगा। तो बहुत जगह से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ। इस लेक्चर को देखने के बाद आपको कोई और लेक्चर या फिर देखने या पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी OLIVE RIDLEY के कंटेक्स्ट में, इतना मेरा एश्योरेंस आपकी तरफ से। So friends, let's start the topic of Olive Ridley. ये मैंने आपको बताया था कि हिंदू न्यूज़पेपर में आपकी I think दिसंबर 23 या दिसंबर 24 को ये न्यूज़ आई थी आपकी OLIVE RIDLEY की कि turtle trail to get a boost with mass target, uh, tagging mission. ये मैंने आपको बताया था that scientist have resumed tagging of olive ridley turtles at Rushikulya Rukri along the Odisha coast. इसके मैंने जो भी मुझे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उसके मैंने नोट्स बना लिए हैं, तो वो मैं बता देता हूँ। To be specific, zoological survey of India जो है, जो कोलकाता बेस्ड है, तो यानी कि मैंने इसमें ये भी इंफॉर्मेशन बता दी है कि जो मेनली वैसे सर्वे ऑफ इंडिया है वो काफ़ी ज़्यादा आपके कोलकाता में हेडक्वार्टर्ड है, क्योंकि उस टाइम पे ये जो सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं एक्चुअली ब्रिटिश राज के टाइम पे एस्टैब्लिश करी गई थी एंड कोलकाता वहाँ पे उनकी कैपिटल थी, तो इसी वजह से कोलकाता में सेटअप करी गई थी। तो ये भी पूछ सकते हैं कहाँ पे हेडक्वार्टर है, तो ये मैंने आपको आंसर बता दिया कोलकाता में। So researchers of ZSI are carrying out tagging of the olive ridley turtles at 3 mass nesting sites along the Odisha coast. इसको मैं मैप के थ्रू भी आपको बता दूंगा, हो सकता है वो सीक्वेंसिंग में भी पूछ ले, बहुत ही प्यारा सा मैप है, याद करने में भी आस-, आसानी रहेगी। तो जो 3 मास नेस्टिंग साइट्स है जिसमें से सबसे बड़ी है Gahirmatha at the mouth of Devi river and at the mouth of Rushikulya river. तो उड़ीसा कोस्ट के अलोंग ये जो तीन मास नेस्टिंग साइट्स हैं, not only in India but all over the world देखा जाए तो वहाँ पे इनकी टैगिंग करना शुरू कर दी है। तो इस टैगिंग करने का, जिस तरीके से टैग करा जा रहा है, जो भी मटेरियल यूज करा जा रहा है नॉन कोरोसिव है और इनको हर्ट भी नहीं करेगा। तो इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि to identify the migration path and the places visited by these turtles after congregation and nesting. ये मैं सारी चीजें बताऊंगा। और इसका माइग्रेशन पाथ क्या है, क्योंकि बहुत ज्यादा इनका लंबा माइग्रेशन रूट होता है। And the study would also reveal the inter rookery movement of the turtles in Odisha, क्योंकि तीन मास्टिंग, मास नेस्टिंग साइट्स है तो कहाँ पे बीच में इनमें कहाँ पे मूवमेंट होती है वो भी बताएगा, एंड उड़ीसा में कहाँ पे माइग्रेट कर रहे हैं वो भी, और बाकी कंट्रीज में क्या माइग्रेट कर रहे हैं, तो पूरा इस तरीके से ट्रैक करा जाएगा इनके मूवमेंट को। ठीक है, तो ये हमारा कंटेक्स्ट था, पूरी न्यूज़ की यही समरी थी। ये मैंने आपको बोल के शॉर्ट में, तो पूरा आर्टिकल नहीं पढ़ना पड़ेगा, ये मैंने आपको बता दिया कि यही पॉइंट्स थे। अब मैं OLIVE RIDLEY के बारे में कॉम्प्रिहेंसिव वे में एक पूरा लेक्चर कवर कर देता हूँ। ओवरऑल सी टर्टल्स का एक lecture under the topic of operation Olivia, वो भी A Cube IAS के चैनल पे है, वो भी हमने अपलोड करा हुआ है, पर वो सी टर्टल्स और सिर्फ ऑपरेशन ओलिविया के बारे में था, उसमें OLIVE RIDLEY के बारे में डिटेल नहीं बताई थी कि कौन कौन से सी टर्टल्स इंडिया में मिले जाते हैं, उनका कंजर्वेशन स्टेटस क्या है, क्या इश्यूज हैं, क्या कौन से दिन उनका, अ, सी टर्टल डे ऑब्जर्व करा जाता है, वो भी A-Cube IAS के चैनल पे है, वो भी मैंने करा था। ये टॉपिक सिर्फ OLIVE RIDLEY का है। ठीक है, तो इसका साइंटिफिक नेम क्या है ये पूछ सकते हैं, लेपिडोचेलिस ओलिवेशिया। ओके, लेपिडोचेलिस ओलिवेशिया या फिर जिस तरीके से अभी आप कहते हैं। तो अगर आपको आइडेंटिफाई करना है, पूरा नाम आइडेंटिफाई करने की जरूरत नहीं है, आप इसका सरनेम देख लीजिएगा जो इसका सेकंड पार्ट है ओलिवेशिया, तो इसके बेसिस पे आप देख सकते हैं कि OLIVE RIDLEY है आपका। कॉमन नेम इसका वही है, OLIVE RIDLEY तो है ही जो मैंने आपको बता दिया, और दूसरा नाम है इसका पैसिफिक रिडले। तो OLIVE RIDLEY मतलब अगर क्वेश्चन हो सकता है UPSC आपको ट्रिक करने के लिए OLIVE RIDLEY पे ना क्वेश्चन पूछे, पैसिफिक रिडले पे आपसे क्वेश्चन पूछ ले, तो बात एक ही रही है। रिडले के और भी स्पीशीज हैं आपके, वो भी मैं आपको बता दूंगा कौन से इसके रिलेटेड है, पर दीज टू आर सेम। ठीक है, और ये इसका साइंटिफिक नेम है, they can ask a question on the scientific name also. अब इसके फीचर्स बात कर लेते हैं। So growing to about 2 feet in length and just 50 kg in weight, they are one of the smallest species of all the sea turtles found in the world. Okay, कुछ कहते हैं कि they are the smallest and कुछ कहते हैं they are one of the smallest. तो यहाँ पे डिबेट चल रहा है, काफी जगह पे तो वैसे कहा है कि they are the smallest, but कुछ जगह पे ये भी लिखा है they are one of the smallest और they are the second smallest of the sea turtles. तो उस पर थोड़ा डिबेट है, मैंने रिसर्च करी तो कंक्रीट आंसर नहीं मिला, इसलिए मैंने कहा they are one of the smallest. पर पॉइंट ये है कि साइज इनका बहुत छोटा है in comparison to the other sea turtles. या तो स्मॉलेस्ट है या सेकंड स्मॉलेस्ट है, थर्ड का तो बात ही नहीं है, पर फर्स्ट और सेकंड स्मॉलेस्ट में तो कुछ है। और इनका OLIVE RIDLEY, रिडले तो ठीक है, पर ये ऑलिव नाम कहाँ से आया इनका? The OLIVE RIDLEY gets its names from its olive coloured carapace which is heart shaped and rounded.
अगर हम देखेंगे यहाँ पे ये OLIVE RIDLEY का स्पीशी है यहाँ पे, तो इसका ऑलिव, ये जो इसका कारपेस है, जो इसका आउटर कवरिंग है इसका, तो वो ऑलिव कलर का है। So it is olive coloured carapace which is heart shaped and rounded, ये आपका है। और फीचर्स की बात करें, males and females grow to the same size, however females have a slightly more rounded carapace as compare to the male. तो ऑलमोस्ट सेम साइज है, बट उनका जो आउटर कवरिंग है, जो कैरेपेस है इनका, वो फीमेल के में ज़्यादा आपका राउंडेड होता है as compare to the male. They are carnivores, यानी कि नॉन वेज ही खाते हैं, इनका ट्यूसडे वगैरह ये सब सेलिब्रेट नहीं करते ये। And they feed mainly on jellyfish, shrimp, snails, crabs, mollusk and a variety of fish and their eggs. Long story short, ये नॉन वेज खाते हैं, कार्निवोर्स हैं। Okay, they are the most abundant of all the sea turtles found in the world, but in spite of that इनका आईयूसीएन स्टेटस जो है आपका वल्नरेबल है। ये चीज ध्यान रखनी है, they are the most abundant of all the sea turtles found in the world. काफी सारे सी टर्टल्स हैं, आई थिंक सेवन एट टर्टल्स हैं इंडिया में ही, आई थिंक पांच मिले जाते हैं। तो ये सबसे ज्यादा अबंडेंट है। दो चीजें इनकी ध्यान रखनी है कि they are the most abundant and they are also the smallest और द सेकंड स्मॉलेस्ट। तो ये चीजें इनकी, जो ये फीचर्स ध्यान रख लेना है इनके। और इनका मैंने बता दिया कि इनकी डाइट के बारे में, साइज के बारे में, और इनका जो नाम आता है वो ऑलिव कहाँ से आया है, ठीक है। तो ये मैंने बेसिक फीचर्स इनके बता दिए कि किस तरीके से हैं। अब इनके हैबिटेट के बारे में बात कर लेते हैं, इनकी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बात कर लेते हैं, मतलब कहाँ मिलते हैं, किस टाइप का ये एनवायरनमेंट प्रेफर करते हैं अपने लिए। So they inhabit the warm, they inhabit the warm waters of the Pacific, Atlantic and Indian Ocean. तो Pacific, Atlantic and Indian Ocean जो भी आपका ट्रॉपिक्स में के बीच में जो वार्म वाटर आता है वहां पे ये मेनली मिलते हैं। These turtles spend their entire lives in the ocean. Almost जो इनकी मेजॉरिटी ऑफ द लाइव्स है ओशन की, सिर्फ वो ओशंस में ही निकाल देते हैं। And they migrate thousands of kilometres between feeding and mating grounds in the course of year. That's why इनकी मैं माइग्रेशन पाथ के बारे में जो जियो टैगिंग हो रही है, जीएसआई ने आ, आ, करी है, जीएसआई ने करी है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने, वो कर रही है इसी वजह से कि that they migrate thousands of kilometres between feeding and mating grounds, ठीक है। पर मेनली ओशन में ही ट्रैवल करते रहते हैं। अब हम टॉपिक करते हैं अरीबडा के बारे में। ये हम टॉपिक डिस्कस करते हैं क्योंकि ये है, ये इनका सबसे यूनिक फिनोमिना है, ये इनका मास नेस्टिंग का है। जो आप सारे टर्टल्स यहाँ पे देख रहे हैं, एक्चुअली ये बीच पे आए हुए हैं मास नेस्टिंग के लिए, इसे कहते हैं अरीबडा। इसके बारे में बात करते हैं। सो, जैसे मैंने आपको बताया था कि olive ridley and Pacific ridley are same, पर इनका एक एक और स्पीशी है Kemp's ridley, that is a different species, but इन्हीं की मतलब एक आ, कहा जाता है कि इनका कजन है या फिर सी टर्टल्स का एक और स्पीशी है Kemp's ridley. So olive ridley Along with their cousins Kemp's ridley, ये दो सी टर्टल्स है जो फिनोमेना, अ, एग्जिबिट करते हैं अरिबडा का, that is unique mass nesting, that is thousands of females come together. Mass nesting का मतलब हो गया मास मतलब thousands of females come together on the same beach to lay their eggs. जैसे मैंने आपको बताया था OLIVE RIDLEY अपना ओशंस में ही सबसे ज्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, पर जो मेटिंग का फिनोमेना होता है अपोजिट जेंडर के साथ वो आपका ऑफशोर करते हैं एंड उसके बाद आपका ये बीच पे आते हैं एग्स ले करने के लिए। एंड दी सी टर्टल्स, एक तो ये क्वेश्चन वैसे इस पे बन सकता है कि ऑलिव, अ, चार पांच, अ, सी टर्टल्स की बारे में उन्होंने इन्फॉर्मेशन दे दिया और लिख दिया कि OLIVE RIDLEY, केम्प्स रिडले और जो बाकी सारे स्पीशीज हैं उनके बारे में बता दिया, तो उसमें से पूछ सकते हैं कि you have to select which of the species exhibit this phenomena अरिबडा, तो correct answer will be olive ridley and Kemp's ridley. And as I told you that Pacific Ridley is another name of Olive Ridley, so they can ask, uh, replace Olive Ridley with Pacific Ridley. So in that case it will be, uh, Pacific Ridley and Kemp's Ridley. These sea turtles generally return to their natal beach or where they were born to lay eggs as adults. तो दो चीजें हो गई। पहली बात तो ये मास नेस्टिंग होती है, एक टाइम पे ही बहुत सारे, इनका जो एक पर्टिकुलर पीरियड होता है उसी टाइम पे सारे सी टर्टल्स आते हैं कि चलो एक साथ ये चीज, अ, जो आपका होता है ले देर, दे ले their eggs. And second cheese is कि they return to the same beach where they were born. तो उड़ीसा में अगर कोई आपका जो OLIVE RIDLEY का स्पीशी है जो पैदा हुआ था और माइग्रेट करता है, पर वो एग्स ले करने के लिए आपका उसी बीच पे वापस आता है। Mating occurs in the offshore waters of, of the breeding grounds and the females then come ashore to nest, usually several times during a season. तो वही होता है कि जहां पे आपके एग्स ले करे जाते हैं तो उसी के ऑफशोर वाटर में, तो वहीं पे आपका ये मेट करते हैं and then they come to their breeding grounds, यानी कि जो आपका बीच हो गया वहां पे, ठीक है। During this phenomenal, uh, nesting up to 6 lakh and more females emerge from the waters over a period of 5 to 7 days to lay eggs. तो एक्सट्रीम केसेस में देखा जाए तो यानी कि अराउंड 6 लाख टर्टल्स भी आपके निकलते हैं। They lay their eggs in conical nest about 1.5 feet deep, which they dig with their hind flippers. Usually olive ridleys prefer to nest in darkness. जो नेस्टिंग का फिनोमेना होता है, जो अंडा लिया, uh, they lay their eggs, तो वो डार्कनेस में होता है, but sometimes due to pressure of delivery time they may be opting to nest at a day time. In fact इसी साल एक न्यूज आई थी, हिंदू न्यूज़पेपर में आई थी कि after many years they saw that olive ridleys are nesting in the day time. तो इस पर भी क्वेश्चन बन सकता है कि they only, uh, do the nesting in night time और द होल डे। तो generally it is usually they prefer, uh, night time because they are not, वो होता है ना कि, uh, नॉर्मल लाइट भी और artificial light they, they don't prefer, तो इसी वजह से वो नाइट टाइम प्रेफर करते हैं। बट अगर कभी कभार होती है, ज़रूरत होती है, डिलीवरी टाइम का प्रेशर होता है, कुछ भी होता है, तो ये डे टाइम में भी आपका डिलीवरी, अ, नेस्टिंग करते हैं। अब हम बात करते हैं कि इनकी जो मेजर नेस्टिंग साइट्स हैं वो कहाँ कहाँ पे हैं, ठीक है। नेस्टिंग साइट्स तो ये हैं कि आपकी मेक्सिको हो गई, कोस्टा रिका हो गई, यहाँ पे भी है, but coast of Odisha is the largest mass nesting site for the olive ridley, followed by the coast of Mexico and, uh, Costa Rica. तो आपको पता नहीं होगा कि उड़ीसा सबसे बड़ी, it's the largest mass nesting site for olive ridley. और उड़ीसा में भी मैंने बताया था कि तीन मेजर नेस्टिंग साइट्स हैं, उसमें जो गहिरमथा बीच है of the Bay of Bengal coast in Kendrapara district, ये भी पूछ सकते हैं कि ये जो आपका बीच है ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में उड़ीसा की, Kendrapara district of Odisha. It is acclaimed as the world's largest nesting ground of these turtles. तो जो मैंने आपको बताया था कि उड़ीसा में तीन जगह पे आपकी जो मास नेस्टिंग साइट्स है वो है आपकी गहिरमथा, जो मैंने आपको बताया था केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट ऑफ उड़ीसा है वहां पे, which lies in the regions of rivers Brahmani, Baitarani and Dhamra, then at the mouth of Rushikulya river and at the mouth of Devi river. याद करने में आपको आसानी रहेगी, तो मैंने आपको ये बता दिया मास नेस्टिंग साइट्स, ये आपका उड़ीसा हो गया, साथ में आपका ये हो गया गहिरमथा बीच हो गया, जो मैंने आपको बताया था कि तीन रिवर्स हो गई आपकी, धमरा हो गई, फिर हो गई ब्रह्मानी हो गई एंड बैतरानी हो गई, ये हो गई। फिर साथ में हो गया आपका at the mouth of Devi river, ये आपका देवी रिवर हो गया, ये महानदी रिवर है वैसे, और जो देवी रिवर है उसकी ट्रिब्यूटरी है, ये आपका हो गया। एंड तीसरा आपका हो गया at the mouth of Rushikulya river. तो सीक्वेंसिंग में देखा जाए तो सबसे पहले आपका टॉप पे आता है Gahirmatha, then Devi river and then Rushikulya. In fact मेरे हिसाब से इस पे कुछ ना कुछ क्वेश्चन तो आ चुके हैं। मैप पॉइंट ऑफ व्यू से ये कह सकते हैं कि you have to identify sequencing में, तो ये पूछ सकते हैं यहाँ पे। तो अगेन जस्ट रिमेंबर दिस, ठीक है। और बीच बीच में भी मतलब नेस्टिंग तो होती है, पर ये जो तीन जगह हैं यहाँ पे मास नेस्टिंग होती है। तो ये हो गया आपका। फिर अब हम इनका कंजर्वेशन स्टेटस देख लेते हैं कि आईयूसीएन में, साइट्स में, वाइल्ड लाइफ जो एक्ट ऑफ इंडिया है उसके अकॉर्डिंग क्या है। जैसे मैंने बताया था कि they are the smallest और the second smallest in the size, but they are the most abundant sea turtle. हम OLIVE RIDLEY के बारे में बात करते रहते हैं कि काफी थ्रेटन है, but in spite of that they are the most abundant sea turtle of all the sea turtles. But in spite of that उनके नंबर्स थोड़े डिक्लाइन हो रहे पास्ट फ्यू ईयर्स में, and thus they are listed as vulnerable. ये इसका आईयूसीएन स्टेटस बहुत इंपॉर्टेंट है under IUCN red list, that is International Union for Conservation of Nature, ये जो इसकी रेड लिस्ट है। They are also listed as in the appendix one of CITES, जो आपकी है convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora, also known as the Washington Convention. तो जो आपका साइट्स है आपका convention on the international trade in endangered species, ये जो आपका हो गया, तो उसके भी अपेंडिक्स वन में आता है ये। तो यानी कि हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन आपके प्रोवाइड करेगी ये। आईयूसीएन में थोड़ी कम लेवल ऑफ प्रोटेक्शन है, वल्नरेबल ही है। आई होप उसमें भी आपका थोड़ा और बेटर हो जाए वैसे। एंड अगर हम wild life protection act of 1972 की बात करें जो इंडिया का है, Indian wild life protection act of 1972, अगर हम उसकी बात करें तो सारे पांच के पांच जो सी टर्टल्स इंडिया में मिलते हैं, मैंने सी टर्टल्स के लेक्चर में बताया था, they are included in schedule 1 of this act, तो उसमें भी हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दी जाती है। तो सिर्फ OLIVE RIDLEY ही नहीं, बाकी सारे जो चार और स्पीशीज हैं टर्टल्स के, उनको भी इसके अंदर ही, इसी Indian wild life protection act of 1972 के अंदर शेड्यूल 1 में, तो साइट्स जो है आपकी जो convention of convention on international trade in endangered species, उसके भी अपेंडिक्स 1 में, wild life protection act of India 1972 के भी, उसके भी शेड्यूल 1 में, एंड आईयूसीएन के रेड लिस्ट में आपका वल्नरेबल है। तो क्यों इतनी हाई लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दी जाती है? बिकॉज काफी सारा थ्रेट है, एक तो टर्टल्स को ही और साथ में उनके एग्स को भी। पहली बात हो गया कि अपेंडिक्स 1 में लिस्ट करने के बावजूद ऑफ साइट्स जो आपका है CITES, उसके में लिख करने के बावजूद they are very much poached for their meat, shell and leather, तो पोचिंग होती रहती है। दूसरी बात यह कि जो आपके ट्रॉलर्स नेट्स होते हैं, जो वहां पे आपके जो मैकेनिकल ट्रॉलर्स होते हैं, तो उनके नेट्स में फंस जाते हैं ये, तो इस वजह से वहां पे इनकी डेथ हो जाती है टर्टल्स को, क्योंकि जो आसपास इनका जो नेस्टिंग बीच है उसके पास भी फिशिंग होती रहती है, तो वहां पे OLIVE RIDLEY आपके, मैंने आपको बताया था कि ये ओशंस में ही ट्रैवल करते रहते हैं, most of the times spend in their ocean, तो वहां पे उनके नेट्स में फंस जाते हैं और उनकी डेथ हो जाती है। फिर हो गया अरीबडास का फिनोमेना, इनफैक्ट ही एक रीजन है जो मेजर इनका जो कॉज है, इनफैक्ट ये कहा जाता है कि काफी बार जो इनका बीच है, अब जैसे बीच इरोजन भी हो रहा होता है, अगर बीच इरोजन हो रहा होता है वो एक अलग से थ्रेट है, और उसकी वजह से मास नेस्टिंग की वजह से क्या होता है कि ऑलरेडी कुछ बीचेस पे, जैसे मैंने आपको बताया गहीरमाथा, वहां पे 6 लाख आपके वहां पे टर्टल्स आ रहे होते हैं, तो the density of nesting female is so high that the previously laid nest are dug up and destroyed by the other nesting females. तो यानी कि एक आपका फीमेल टर्टल आई, उसने अपना नेस्ट बनाया, गड्ढा खोदा और उसमें अंदर एग ले करा, तो क्या आता है उसके ऊपर फिर मिट्टी भी आ गई। अब उसके बाद क्या हुआ, दूसरी आपकी वो टर्टल आता है और उसी जगह पे गड्ढा खोदती है, तो उसी चक्कर में जो पहले जो एग ले करा होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो इसी वजह से डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है। ठीक है, देन एग्स ले जब करते हैं, heavy predation of eggs by wild animals including dogs and jackals, wolves हो गए, तो उनके चक्कर में भी आपकी हैवी प्रीडेशन हो जाती है, मतलब वहां पे इनके एग्स को खा दिए जाते हैं दूसरे। बीच इरोजन हो गया due to natural disasters, climate change, Odisha में वहाँ पर साइक्लोन्स साइक्लोन्स आते रहते हैं, तो इसकी वजह से भी आपका बीच इरोजन होता है। And then another reason, not सिर्फ only for olive ridley but overall for all the sea turtles is the artificial illumination. तो ये जो सी टर्टल्स है, सारे सी टर्टल्स की मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ OLIVE RIDLEY की बात नहीं, all these are highly sensitive to artificial bright light. अब क्या होता है इस टाइम पे बीच टूरिज्म के कंटेक्स्ट में, तो क्या होता है कि रात के टाइम पे भी बीचेस पे आर्टिफिशियल आपकी फ्लड लाइट्स लाई जाती है, तो ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। तो इसके चक्कर में काफ़ी बार देखा गया है कि मोर्टेलिटी रेट काफ़ी, इनका जो हैचिंग मोर्टेलिटी होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। Thus, major sea turtles nesting beaches that are subjected to bright illumination have witnessed heavy Hatching mortality, hatching mortality का मतलब ये हो गया जैसे आपका अंडा टूटता है और बच्चा जब निकल आता है तो वो इतने यूज टू नहीं है एकदम से इतनी ब्राइट आर्टिफिशियल लाइट के लिए, तो उसकी वजह से इतनी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं वो कि उनकी डेथ ही हो जाती है। तो एक ये भी रीज़न है आर्टिफिशियल इल्यूमिनेशन का, तो ये भी आपको ने कहीं पे पढ़ा नहीं होगा इसलिए बताया। तो ये आपके काफ़ी सारे थ्रेट्स हैं। तो फ्रेंड्स, और जो मैंने आपको बताया था कि वैसे और भी क्या-क्या एफर्ट्स लिए गए हैं टू मेक श्योर कि उनको प्रिवेंट करने के लिए, ये तो मैंने आपको बताया था कंजर्वेशन स्टेटस का। साथ में एक इंडियन कोस्ट गार्ड है जो आपका ऑपरेशन ओलिविया लॉन्च करा हुआ है, उसके बारे में पहले मैंने लेक्चर में बताया गया है। साथ में नेट्स जो आपके हैं तो उनमें भी ऐसे भी नेट्स प्रोवाइड करे गए हैं जिसके अंदर एक ओपनिंग प्रोवाइड कर दी जाती है। तो यानी कि जैसे ट्रॉलर्स में अगर नेट्स हैं आपके, अगर उसमें करा जा रहा है तो उन एक ऐसे स्पेशल टाइप के नेट्स भी बनाए गए हैं जिसके थ्रू वहां से OLIVE RIDLEY उसमें अगर फंसे तो उसमें से निकल सकते हैं। तो और बेसिक वही है कि आपके बीच प्रिवेंट करना चाहिए, वहाँ पे मैंने आपको कंजर्वेशन स्टेटस तो बता दिया। तो ये सारे इनिशिएटिव्स हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरा लेक्चर था OLIVE RIDLEY का। बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे हम अवेलेबल हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है then please feel free to connect with us. और ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine three one nine zero five seven six double zero. Okay friends, so this is Deepak Singh on behalf of A Cube IAS. Bye, thank you.